किसान भाइयों, ये है ड्रैगन फ़्रूट और ड्रैगन फ़्रूट बढ़ते ही जा रहा है, बढ़ते ही जा रहा है, पूरा फैल गया और पूरा फैल करके बड़ा हो गया है ये। कहीं जगह नहीं है। और ये जो सफ़ेदी दिखाई दे रही है, ये डाला गया है लाइम स्टोन। गर्मियों में सूर्य प्रकाश की तेज़ धूप से बचाने के लिए लाइम स्टोन का भुरकाव पौधों पर किया जाता है। जहाँ की मिट्टी जीवाणु युक्त हो और पॉजिटिव हो, वहाँ पौधे ऐसे ही बढ़ते हैं। देखिए, यहाँ की मिट्टी पूरी पॉजिटिव है, इसकी रूट्स भी ऊपर तक आई हुई हैं। ये थोड़ा मिट्टी खोदो अनिल जी जरा, ले हम्म, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे निकालो। हाँ, ये देखो, ये इसकी जड़ दिख रही है, ये ये सब जड़ इसकी आई हुई है। और मिट्टी को महक को देखो कैसा है इसका। हम्म, आप महको है सुगंध है। हम्म अच्छा, तो जब ये मिट्टी पॉजिटिव रहती है ना और मिट्टी में जीवाणु रहते हैं, तब जाके ऐसी फसल बनती है।
सुगंध है।
गुजरात राजकोट के श्री अनिल भाई और श्री रजनीश पटेल जी द्वारा लगाए गए ड्रैगन फ़्रूट के ये पौधे देखते ही देखते बढ़ने शुरू हो गए और इतने बढ़े कि पूरे खंभों में फैल गए। मिट्टी चाहे जैसी भी हो, दोमट हो, पथरीली हो, खरपतवार भी चाहे जितना हो, लेकिन अगर उस खेत की मिट्टी में फसल को बढ़ाने वाले मित्र जीवाणु पर्याप्त हैं, मिट्टी में सौंधी महक आती हो, मिट्टी में केचुए हों, तो वहाँ की फसल दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ती ही है। मिट्टी में उपस्थित जीवाणु फसल को दिन रात भोजन बना बना कर देते हैं। Nitrogen, phosphorus, potash, zinc, sulphur, manganese ऐसे खनिज तत्व जिन पौधों को निरंतर मिलेगा, वे पौधे प्राकृतिक तौर पर निरंतर बढ़ते रहते हैं। उन पौधों को बीमारी भी नहीं आती, पत्तियां हरी कच्च रहती हैं। TCBT कृषि पद्धति से जिस भूमि का भूमि उपचार कर लिया जाता है, अर्थात जिस खेत की मिट्टी में किसान ऊर्जा जल, जीवाणु जल या सजीव जल बनाकर डाल देता है, जैव रसायन, भस्म रसायन जैसे पोषक तत्व बनाकर डाल देता है, वह मिट्टी जीवाणु युक्त हो ही जाती है। उस मिट्टी में सभी अणु और जीवाणु आ ही जाते हैं, फिर वहाँ प्राकृतिक तौर पर पौधा बढ़ना शुरू हो जाता है। भूमि उपचार के बाद मिट्टी मुलायम हो जाती है। मिट्टी में पूरे वर्ष भर सौंधी महक आती है। प्रति वर्ग फुट तीन से चार मिट्टी खाने वाले इंडोजेई केचुए आ जाते हैं। खेती की भूमि में इतना काम हो जाए तब फिर तो ज़बरदस्त फसल आना ही है। TCBT कृषि पद्धति को सीखने के लिए ताराचन्द बेलजी की पाठशाला यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ही लें, ताकि आने वाली सभी वीडियो आपको समय से तुरंत मिल सकें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।